हाई एवरिवन वेलकम बेक टो मैं चैनल मैं हूँ पूजा कैसे हो आप सब तो आज की वीडियो में मैं आप लोगी साथ शेयर करने वाली हूँ यह ब्यूटिफुल मेकप लुग जो कि मैंने किया था दिवाली की रात और साथ ही इस आउटफिट के डेटेल्स भी शेयर करू और अपना ब्लाउस भी वियर कर लिया तो आए स्टार्ट करते हैं तो पहले मैं यहाँ पर लगाऊंगे प्राइमर तो प्राइमर के लिए मैंने यहाँ पे सु इस ब्यूटि का रियल मेकप बेस यह इतना अच्छा है कि तो हमें अफकॉस ग्लो तो देता ही है क्योंकि इस इसको आज finger के help से ही blend कर रही हूं तो बात करते हैं इस outfit के first part की जोकी है blouse part तो यह जो blouse है इसका मैंने कपड़ा लिया था सिर्फ एक मीटर गानी नकम मार्गेट से आपको याद होगा कि मैंने पहले भी शेयर किया था वीडियो में तीज वाली वीडियो में तो उसी time मैं मैंने लिया था मार्श में तो यह काफी time से रखा वा था इसको online भी मैंने देखा काफी सारे लहेंगे सूट वगारा इस में आपने देखा होगा कि काफी ज़र ट्रेंड कर रहा है तो मैंने सुचा कि इसका मैं ब्लाव स्टिच कर वाऊंगी जब मैंने देखा तो मुझे क अपने टेलर को समझा और इतने अच्छे तरीके से इसको स्टिच कर दिया लास्ट में आपको सारी डिटेल्स देदूंगी कि मुझे कि इतना कॉस्ट पड़ी है सब की कंसीलर के बाद मैं यहां पर लैकमी का सीसी क्रीम ले रही हूँ जितना मुझे लगाना होता है मैं अतना ही अपने हाथ पे लेके और साथ ही इसके अंदर लिक्विड हाइलेटर भी मिक्स कर रही हूँ इस बिटी से है दोनों को ही आप अलंग अलग भी उसकर सकते लेकिन स अब भी मैं इसको मिक्स करें थोड़ा और जाधा ग्लो के लिए मैं बहुत ही जाधा नच्रल और बहुत ही वीरेबल मेकप उसराँ चाहती थी क्योंकि एक तो बैसी में बहुत टाइम बात करी थी बहुत मन्थ हमेरा में अपकरने का इसलिए मैंने बहुत तरसली जबाट क मेकप को किया और फाइनल जो लुक काया था वो बहुत अच्छा है था आप लोग भी है जरूर ट्राय करना कोई भी अपना हाइलेटर लेकर या अगर अगर आपको यह भी है तो भी आप इसको लेकर अच्छे से ब्लेंड कर सकते अपने फाउंडेशन या सीसी क्रीम या फ काफी रिलेक्स तरीके से मैं उस दिन दिवाली के दिन में अपना मेकप किया था तो आप देख सकते मेरा बेस कितना जादा अच्छा आया है इसके बाद मैंने जो स्टार्टिंग में कंसिलर अप्लाई किया था उसी को लेकर बहुत ही हलकल का अपने अंडर आइस में अप् कर दिया इसके बाद मैं अपने बेस को सेट कर लूँगे नायका के कॉम्पेक्ट से यह कॉम्पेक्ट जैसी यह था वैसी ही टूडियस इसको मैंने दूसरे कंटेनर में शिप्ट कर लिया है तो जहां जाब भी क्रीज हो सकती है वहां मैं इसको अच्छे सा अप्लाई कर ल करते हैं आई मेकप की तरफ तो पहले मैंने दो पैलेट्स लेते मुझे लगा कि मैं इन से क्रीट करूंगी कुछ लोग लेकिन फिलाल मेरे एक ही पैलेट से काम हो गया यहां पर मैंने यह वाला शेड लिया है इसको अपने अपने आइलिट के उपर अप्लाई कर लिया है क्लीenne ब्रश लिया था जैसे इसको मैंने पूरा थोड़ा सा सी कवरेश को लाइट कर दिया अचैसे इसको ब्लेंड कीया क्या को कि इसमेकप के लिए थोड़ा सा ऑट को द्याण देना हो गा तो मैंने अच्छे सेयां पर आपकर करी यह में तो उपनी प्लाई कर यह कर i luck थ इसको मैं पूरे अपने आइलिट्स पे अपलाई करूंगी अच्छे से अपलाई करने के बाद इसका पिग्मेंटेशन पर्टिकुलर इस शेड का बहुत ही जादा अच्छा था तो अच्छे से मैंने फिर से क्लीन ब्रश लिया और अच्छे से पूरे अपने आइलिट्स के अच्छे से अप्लाई करें हूँ आप देख सकते हूँ कितना अच्छा इसका यह कवरेज आ रहा है अगर आपके आउटूट में से कॉपर है फोल्डन है तो उस तरीके का शेड भी आप ले सकते हूँ अगेन मैंने इसको क्लीन प्रश से थोड़ा सा ब्लेंड कर लिया है इस इस वाले पैलेट में नहीं था इसलिए मैंने यहां से यह वाला शेड लेकर अपने इनर कॉनर से अप्लाई कर लूँ जिसे की मेरी आई लिट्स को एक अलोंगेटिड लुक में ले इसकी बाद मैं अपने आइब्रोस को फिल कर लिया हिलैरी रुडगाया पैलेट लेके द यह में अल्मस्ट हो गया है टो आइल स्कोर्ल कर लेते हैं और लगाँंगे तो में में लिए में मेबलीन का हैपकल मसकर यह वाशिवल मसकरा मैं मसकरा की यह फैन नहीं हो इंगी मुझे नहीं पसंदाता था था zulता है तो फिर भी लगाना तो बोड़ लिया और इसी से अपने face पे contour करूंगी अपने hollow of the cheeks, अपनी jawline, nose और अपने forehead को अच्छे से मैं यहाँ पर contouring से shape दे लिए हूँ, dimensions दे लिए हूँ, जिसे मेरे face पे एक अच्छा सा structure बन सके तो जब मैंने लेस नहीं लगवाई थी ना उससे पहले मैं ऐसी में तरह पे देख रही थी कि मैं मला क्या ट्रेंड मिश लग रहा है तो मुझे ने एक पोपल कलर की साडी दिखी जिसके ओपर बहुत पतला-पतला सा बॉर्डर लगवा था तो मुझे देखके बहुत टेलर को दे दी और सीडिसली बताओं यार मैं जादा कुछ नी भूलूँगी आप लोग देखके बताना मुझे उस साडी से काफी जादा अच्छी अपनी साडी लग रही थी तो आप लोग भी इस तरीके का कुछ भी कर सकते हो याप में भी किया भी हो आप लोगोंने ब् चीक, अपनी नोज और अपनी चिन पे मैं अच्छे से अपलाइ करू कुछ मैं इसके बद में अपने पूरे फेस को सेट का लिए सेटिंचstes już के हल्स और हाइलटर के लिए विन मैंने यहाँ पे पिंक हाइलटर ही लिया है तो ब्रेश में पहले मैंने फ्रे का लिया था है क्योंकि मैं चाहती मेरे फेस पर हाइलेटर जादा अच्छा लगता है आप लोगों को है यह नहीं जरूर बताना तो अपने ब्रिज ऑफ दी नोस अपने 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 क्यूपिड एरिया और अपने चेन और फोर हैड पर मैं अच्छे से इसको अप्लाई कर लूगी ब्लॉ और जो फ्लाट्स लगाए थे वह भी आप लोगों पता है मैंने सदर वाले व्लॉग में आपने इस लुक के लिए तो क्योंकि फॉर्स टैम इस तरीके का शेड लगा वी पॉपल कलर में मैंने इससे पहले कभी भी नहीं लगाया मुझे लगा तो ऐसी मैंने रख लिया बि बिल्कुल भी नहीं आइडिया था कि कैसा लगेगा लेकिन जो मैं इस अप्लाई कि कर रही थी न तो यह काफी ज़्यादा जली सूख रहा था तो यह चीज मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी प्राइस पॉइंट से देखा जाए तो फॉर्स बिल्कुल यह काफी ज़्यादा अच्छा लगा तो यहाँ है मेरा मेकप अलमस्कूरता कंप्लीट हो चुकई अपिस लिप स्टिक को जाम performers hole गया था तो मेरा फाइनल मेकप लूग और मेरे आउटफिट तो कैसा लग आप लोगों को ज़रूर मुझे कमेट सेक्शन में बताना सारी डीटेल्स मैंने वीडियो में मेंशन कर दी है थोड़ा सापी पसंद आए तो लाइक करना शेयर करना और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे है जदी से सब्सक्राइब कर लो कुछ भी रिक्रेट करते हो तो इंस्टाग्राम पर जरूर टैक करना मेरा इंस्टाइड अले चेंज एक्सपर्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में जब तक लिए बाइबाइबाइ झाल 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 झाल